तो दोस्तों learnbasics में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं vishvaa. तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर हमें ms excel में कोई नई शीट ऐड करनी है या किसी शीट को हटाना है तो वो हम shortcut key से कैसे करते हैं। ठीक है, तो इससे पहले एक वीडियो शुरू करूँ, वन इंपॉर्टेंट पॉइंट, आपको मेरे चैनल पे hindi और इंग्लिश दोनों में वीडियो मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और जानते हैं कि कैसे किसी नई शीट को जोड़ते हैं और किसी शीट को हटाते हैं shortcut key की मदद से। तो यहाँ पर देखिए वन टू थ्री तीन शीट्स दी हुई हैं। ठीक है, ये देखिए शीट वन, शीट टू और शीट थ्री। अब मुझे मान लीजिए अगर नई शीट ऐड करनी है तो सिंपल मुझे ऑल्ट शिफ्ट प्रेस करना है और एफ वन प्रेस करना है साथ में, मतलब ऑल्ट और शिफ्ट को दबाए रखिए और एफ वन जितनी बार भी आप प्रेस करते जाएंगे नई शीट देखिए ऐड होती जा रही है। ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, seventeen, जितनी मर्जी आप शीट यहाँ पर चाहें ऐड कर सकते हैं। अब अगर मानिए मुझे कोई शीट हटानी, सपोज मुझे मुझे शीट फोर्टीन हटाना है, ठीक है, तो सिंपल ऑल्ट दबा के रखिए और साथ में ई एल प्रेस कर दीजिए। ये देखिए शीट फोर्टीन हट गई। अब मुझे अगर शीट थर्टीन भी हटाना तो ऑल्ट दबा के रखिए और ई एल प्रेस कर दीजिए। ये देखिए शीट थर्टीन भी हट गई। तो इस तरह बड़ी आसानी से इन दोनों shortcut key की मदद से आप जितनी मर्जी चाहें शीट ऐड कर सकते हैं और जिस शीट को भी चाहें हटा सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो comment section में कमेंट करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। Till then have a nice day, take care, bye.